करनाटक में रविवार को कोविड नाइंटीन के तरह पर नए मामले सामने आए जो एक दिन में आए नए मामलों की सबसे ज्यादा संख्या है मरीजों में इस इजाफे के साथ राज्ये में कुल संक्रीमितों की संख्या बढ़कर 847 हो गई है जबकि एक और व्यक्ति की मौत से राज्ये में कोरोडा वारस से मरने वालों की संख्या 31 तक पहुँच गई है राज्ये के स्वास्त विभाग के मुताबिक सबसे ज्यादा 22 नए मामले बेल गाविम आए हैं जबकि आठ आठ नए मामले बागल कोट और शिमो गजिले से सामने आए हैं